साथियों साथ वेस्ट जिसे हम कहते हैं नरितिकोंड दक्षिन पस्चिन वो दिशा होती है मालिक का स्थान और जब वहाँ पर चलता है पानी और नेगेटिविटी वहाँ पर क्रेट होती है वाश्रूम से बातरूम से टॉलेट से तब वहाँ पर रहने वाले की जो स्टेबि करने को मन ही करता आप हैं घर के मुखिया जब ऐसी स्टेज में आप फच जाएंगे तो आप देखेंगे अपने घर को और देखा टॉलेट बना हुआ है आपका साउथ वेस्ट में तोड़ना नहीं है बिना तोड़ फोड़ के छोटी छोटी रेमेडी आपको बता रहा हूं म जिससे की साउथ वेस्ट में आपका जो टॉलेट बना हुआ है उसकी नेगेटिविटी वहां से फिनिश हो करके और वहां पर हम अर्थ हैलिमेंट क्रेट करेंगे क्योंकि अर्थ हैलिमेंट ही वहां का सबसे बड़ा तत्व है कैसे जानने के लिए चलिए आखीर तर चेहरे पर चिंताओं की लकीरे माथे पर पसीना क्योंकि आपका एक टॉलेट बना हुआ है साउथ वेस्ट में और आपको वास्तु कंसर्टनेंट ने बताया कि ये टॉलेट आपकी स्टेबिलिटी खतम कर देगा आपके काम बनते बनते बिगड़ेंगे और आपने पड़ भी लिया किताबों में इंटरनेट पर देख लिया जब जितना जितना आप इसको देखते चले गए उतना और ज्यादा वहम के अंदर फस्ते चले गए अब क सबका इस खास कारेकरम में जिसमें मैं आपसे शेयर करता हूँ वास्तो शास्तर की वो सब बातें जहां पर जाकर आप भश जाते हैं आप देख रहे हैं पिछले कई वीडियो मेरी जा रही है लगातार और मैं टॉलेट की और किचन की रेमेडिस के बारे हैं बात करा हूँ डिफरेंट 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 दिशां में इसे कहना चाहिए कि एक टेलर मेड रेमेडि होती है कैसे की जाती है बहुत असान तरीका समझ लेना रेमेडि कैसे काम करती है आज हम बात कर रहे हैं नेरे तिकोन, जिसको हम कहते हैं, साउथ वेस्ट दक्षिन पस्चिम, भूमी का कोना, अर्थ कॉर्नर, वहाँ पर अगर बन जाता है, टॉलेट वाश्रूम बन जाता है, वहाँ पर, तो नेगेटिविटी क्रेट करता है, कैसे ठीक करेंगे, असान तरीके मैं आपको बता रह हमारी चल रही है, रेमेडी की वीडियो, यह देखिए, एक वाश्रूम किसे ने बना दिया, कहां बनाया, साउथ वेस्ट में, दक्षिन पस्चिम में, इसने भी वहाँ पर जहे, प्रॉलम क्रेट कर दी, कि जो मालिक था, मालिक के स्थान पर जब टॉलेट होगा, गंदा ह जाएगा, वहाँ पर वो, तो उसकी स्टेबिलिटी में फरक पर जाता है, समस्य आ जाती है, यह देखिए, एक और वाश्रूम, यह भी साउथ वैसे बना हुआ है, एक के बाद एक वाश्रूम, आप कई पिक्चर देख रहे हैं, वाश्रूम का मतलब होता है, टॉलेट जि इस भावन में आप रहते हैं, उसका जो दिशाएं हैं उसकी, वो हो सकता है कि कुछ इस तना से हो, सीधी दिशाएं भी हो सकती हैं, और गूमी दिशाएं भी हो सकती हैं, दोनों के संभावना हो रहती है, किसी भी घर में, आप देख रहे हैं, सीधी दिशाएं, यहाँ पर बन जाता है कोई भी टॉलिट तो ये बन जाता है negative. वाश्रूम, टॉलिट, नेगिटिव. यहां तक नहानी के जगह जो सिरब बात के जगह होती है वो भी negative होती है, इससे क्या होता है? यह जगह है अर्थ element की. अर्थ element बोलता है हैं प्रिफिय तत्व. देखिए अर्थ एलिमेंट के जगा थी जहां पर की पानी आ गया भूमे के स्थान पर भूमे तत्व के स्थान पर जल तत्व वहां पर आ गया नुकसान कर देगा क्योंकि जल का स्थान तो हम छोड़ा है बहुत पीछे नौर्थीस में छोड़ दिया अब इसको कैसे ठीक करेंगे हमें दो तरीके हमारे पास हैं एक तो हम क्या करेंगे यहां पर अर्थ एलिमेंट को यहां पर रीक्रीड करेंगे बढ़ा देंगे और वाटर एलिमेंट की वैल्वी हां से खतम कर देंगे कम कर देंगे बड़ा असान तरीका है तो मिश्किल काम नहीं है देखे कैसे करेंगे हम सबसे पहले तो आपको जैसे बताता रहता हूं सबसे पहले जहां भी negativity पूरे घर में हो एक फार्मूला अपने पले बान लेना भारदवा जी का बहुत काम आएगा आपके जहां भी negativity लगती है आपको घर में लगती है कहीं भी लगती है तो सबसे पहले वहाँ पर नमक का पूछा लगाना शुरू कर दो कौन सा नमक यूज़ करना है आपने sea salt sea salt कौन सा होता है sea salt होता है हमारे पास यह जो आप देख रहे हैं आम तौर पर आपको जो है market में मिल जाता है नेट पर भी मिल जाता है यह खड़ा नमक बोलते हैं संबूद्री नमक बोलते हैं इसका पोछा लगाना शुरू करो और थोड़ा सा यह जो नमक है किसी भी non-metallic plate में डालके जैसे शीशे की हो सकती है प्लास्टिक हो सकती है चीनी मिट्टी की होगी इस वाश्रूम में जहां भी जगा मिलती है बात्रूम में टौलेट में वहां पर आप किसी कौरण में जैसे सामून रखने की जगा मनती है वहां रख सकते हैं उसके उप बिजली कर्फिंग वाले यूज़ करते हैं आइस क्रीम वाले यूज़ करते हैं पिछले मैं दो त्री विडियों से बता रहा हूं लगाता है इसका इंट्रोड़क्शन दे रहा हूं बहुत जबरतास्ता है और मैं बहुत यूज़ करता हूँ मैं नमक से ही सारे काम वे मिल पाणी मुढाला करते हैंinosaur नदी actast k 1 अजाने li amazed नवप सारा इकटा कर लो टौलेट का और करने के बाद नवप सब गुलके का होड़िए करें वह पानी में सब जायेगा और तो तक नमगा US आने बन्युद जाएगI वहाँ पर कीडे मकोडे वहाँ पर कोई भी विशाणू पैदा नहीं होगे डबल पैदा हो गया नमग कहीं फैका नहीं करते है कभी इसके बाद जो पूछा लगाना है आपने उसको थोड़ा सा पीच लेना उससे पूछा लगा या फिर रात को थोड़ी से दो चार डलीया इ पूछे में डालके पूछा लगा दें एक इसके बाद क्या करना है कि यह जो सौट जो सी सौट है इसका तापने प्रयोग करी लिया साथ साथ आपको बताते हैं एक बहुत जादा अनुभूत प्रयोग मैं आजकल बहुत रिसर्च कर रहा हूं इसके ओपर टंबस पे बहु रिसर्च कर रहा हूं मैंने बहुत जगा पर कम से कम 100-200-300 जगा पर कठा मैंने यूज किया और करने के बाद उसके रिजल्ट पाए तब मैं आप से शेर कर रहा हूं दूसरा इसका असान तरीका होता है कि आप देख रहा है यह टंबल्स है ब्राउन कलर के टंबल्स किसी शीशे के बाउल में डालकर आपने हमारा इस सोउथ-वैस में दक्षिनद पश्ची में आपने रह देना है देखे कहां रखा मैंने इसके दक्षिनद पश्ची में एक पौधा टरकोटा ले ले लें तेरकोटा के जो गमला होता ने उसमें ठोड़ी मिट्टी भरके ज ताइल लगानी है वो भी ब्राउन कलर की यूज़ करो ब्राउन पेंटिंग वहां पर लगाओ ब्राउन कलर का फुटमेट लगाओ फर्ष को ब्राउन कलर महां पर यूज़ कर लो हम क्या करने ब्राउन कलर से वहां पर सब का सब तंबल से कलर से टाइल से मैट से फुटमेट सबसे वहाँ पर वहाँ पर हम और जो हमारा यह है मिटी का गबला हम आप रखा टेरा को उटागा यह सब अर्थ एलिमेट वहाँ पर बढ़ाएंगे तो आटोमेटिकली वहाँ पर जो वॉटर एलिमेंट और साथ में नेगेटिविटी होती हो वहाँ पर टॉलिट से उसकी वैलिव कम हो जाएगी हमेशा जब जब यूज करना है आपने इसको एस टॉलिट को तो ध्यान कर लेना आपने के वहाँ पर आपने एक्जॉस्पन यूज करना मत भूलना गंदगी वहाँ से निकलती रहे इसके साथ साथ वहाँ पर सफाई जब यूज कर ले तो बंद कर ले उसके बाद जहाँ जो वहाँ पर लैटन के सीट होती है जो टॉलिट सीट वहाँ पर अपने रखी हुई है उस टॉलिट की सीट को भी आप वहाँ से ज्यादा अच्छा रहेगा कि उसको भी आप टॉलिट की सीट को भी बंद करके रखें तो ज्यादा अच्छा रहेगा ये देखी खुली ही सीट हमेशा नेगेटिव होती है वास्त्र के नुसार अब हो सकता है कि आपका भूखंट घूमा हुआ हो तब जो वाशनों बनेगा हमसे एक क्वेशन करते हैं हमारा भूखंट घूमा हुआ है तो यहाँ पर जब टॉilet आपका होगा तो कहां होगा नेगेटिव जगां कौन सी होती है ये जगां पूरी की पूरी टॉilet के लिए नेगेटिव जगां होती है यहाँ पर टॉilet या वाशनूम ठीक है शोचाला हम कहते हैं यह सब चीज़ें यहाँ पर साउथ वेस्ट में नहीं होनी चाहिए दक्षिन पश्ची में नहीं होनी चाहिए यह गलत होती हैं यहां पर भी आपने वही दोनों प्रियोग करने हैं नमबर वन आपने थोड़ से वहां पर ब्राउन कलर के जो अर्थ ऐलिमेंट को दिखाते हैं वह आपने तंबर यूज करने में आपको दिखाता हूँ अभी यह तंबर मेरे पास भी हैं आप देखना यह ऐसे कुछ होता है जैसे पथर होते हैं त्रिस्टल जैसे होते हैं यह बहुत असाने से मिल जाएंगे नेट पर भी मिल जाएंगे पोर्टल पर मिल जाएंगे और आजकल तो सड़कों कराले बैठते हैं इसको बेचने वाले यह सब लेने अप्रोक्सिमेटले आप देख रहे हैं 200 ग्राम के 300 ग्राम के असपास होंगे इससे शीशे के बाउल में पोषह में करना है और साथ में आपने रहना भी है एक पोषह में और एक रहना प्लेस भी करना 25 देना है दूसरा आपने क्या करना यहां पर यह जो टंबल होते हैं टी यू एम बी ली एस टंबल्स ठीक है यह ब्राउन कलर के आपने यूज करना है वहाँ पर एक बाउल तो चाहर दिन के बाद में वाश करते रहेंगे तीसरा यहां पर इसका हमेशा डॉर को बंद रखेंगे सफाई बहुँ जादा रखेंगे डॉर क्लोज रहना चाहिए यहां पर डॉर क्लोस्ट और इसमें ब्राउन कलर की जो मैट्स वगरा होती है वह यूज करने आपने ब्र साव वेस्स नदर दक्षिन पर Absolite से में अर्थ såब को अ हुँग के ब्रण के अंदर हमने रहलें वहा पर अर्थ क्रेट कर दी और वहां पर पर परिवर्दन आपके जीमन में आएगा अगर कोई साउथ वेस्ट में बना हुआ टॉयलेट आपकी स्टेबिलिटी को खराब कर रहा है और वहाँ पर प्रॉल्म करेड़ कर रहा है तो आप देखिए उसके बाद आपका जीमन बदलेगा चोटी चोटी रेमेडी डॉक्टर अनंद भादवा से जुड़े हैं आप तोड़ पोड नहीं करतें बिल्कुल भी और घर को कर लेते हैं ठीक अगला वीडियो फिर से आपके सामने आएगा एक निया टॉपिक जो की बहुत जादा बर्नेंगर बहुत जादा असके बारे में हमारे पास स्क्वेरी जाती रहती हैं उसको लेकर आपके सामने आऊँगा और शेयर करूँगा आपसे वास्तो की वो बातें जो जानना आप के लिए हैं बहुत ज़रूरी अगले वीडियो में फिर से आपके सामने आऊँगा एक निया टॉपिक लेकर आऊँगा बहुत जबरदस्त मुझे पता है आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो करे लिया होगा रोक नहीं पाएंगे आप क्योंकि इतने अच्छे अच्छ क्योंकि आपके सामने आपके सामने जो कि झाप